हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki Pregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे कि बेबी बॉय होने पे आपको कौन-कौन से लक्षण जो है वो दिखाई देंगे। आप कैसे समझोगे उन लक्षण से कि आपको बेबी बॉय होगा या फिर बेबी गर्ल होगी। अगर आप इस वीडियो को फ्रेंड्स पूरा एंड तक देखते हैं तो आपको ऐसे बहुत सारे लक्षण पता लगेंगे जो आपको बता सकते हैं कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। क्योंकि फ्रेंड, हर एक गर्भवती महिला ये जानने की जिज्ञासा रखती है कि मेरे गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। वो ऐसी ऐसी चीज़ों को ढूंढती है कि जिससे मुझे पता लगे कि गर्भ में बेटा है या फिर बेटी है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके गर्भ में अगर लड़का होगा तो आपको कौन से लक्षण जो है वो महसूस होंगे, अगर आपके गर्भ में लड़की होगी तो आपको वो कौन से लक्षण जो है वो महसूस होंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए डेली यहाँ पे आपकी बेबी बॉय के सिम्टम्स जो है आपके साथ शेयर करने आती रहती हूँ। गर्भ में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण होता है कि आपकी एड़ियों का फटना। देखिए फ्रेंड्स, आपने अधिकतर देखा होगा कि आपकी एड़ियाँ जो है ना, अधिकतर बहुत सारे लोगों की 90% लोगों की एड़ियाँ जो होती है ना वो सर्दियों में फटना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि उनके अंदर जब ड्राइनेस आ जाती है, मतलब कि सूखापन आ जाता है, तो उनको जो है एड़ियाँ फटने लग जाती है। जब मुझे बेबी बॉय कंसीव हुआ था फ्रेंड्स, तो मुझे बेबी मेरा बॉय जो है ना वो मतलब कि गर्मियों में कंसीव हुआ था और तभी से जो है ना मेरी एड़ियाँ जो है वो फटने लग गई थी, जिसको देख के हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं कि जब गर्भ में लड़का होता है तो आपकी एड़ियाँ जो है ना वो फटने लगती है। देखिए, बहुत सारे लोगों की एड़ियाँ सर्दियों में फटती हैं। मेरी एड़ियाँ ना फ्रेंड्स ना तो सर्दी में फटती है और ना ही गर्मी में फटती है, मगर जब मुझे बेबी बॉय कंसीव हुआ था मेरी प्रेगनेंसी के दौरान, तब मेरी एड़ियाँ जो है ना गर्मियों में फटना स्टार्ट हो गई थी। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है फ्रेंड्स तो ये बेबी बॉय को संकेत देता है। इसके बाद होता है फ्रेंड्स सेकंड सिम्टम्स ये होता है कि आपकी एड़ी में दर्द होना। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके स्टार्टिंग ही महीने से, मतलब कि जब से आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है और आपका फर्स्ट अल्ट्रासाउंड हुआ है और तभी से जो है ना आपकी एड़ियों में दर्द हो रहा है, तो आपको तब भी समझ जाना है कि जब आपकी एड़ियाँ दर्द करती है फ्रेंड्स तो ये बेबी बॉय की तरफ ही इशारा करती हैं, क्योंकि जब आपने बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तभी जो है आपके एड़ियों में दर्द बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा।
देखिए फ्रेंड्स, जो एड़ी का दर्द है ना, अगर आपके आठवें महीने में या फिर नौवें महीने में हो रहा है तो ये बहुत ही कॉमन बात है आठवें और नौवें महीने में आपकी एड़ियों में दर्द होना, क्योंकि उस टाइम पे आपका बेबी बम्प जो है और आपका वेट जो है बहुत हैवी हो जाता है, तो सारा उसका वज़न जो है ना फ्रेंड्स आपकी एड़ियों पे पड़ता है, तो वो दर्द होना बहुत ही कॉमन बात होती है, बहुत ही सभी के साथ ये कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। बट क्या होता है कि अगर आपके स्टार्टिंग ही महीनों से अगर आपके एड़ियों में दर्द बना हुआ है फ्रेंड्स, तो ये कहीं ना कहीं संकेत देता है कि आपकी आने वाली जो संतान है वो एक बेबी बॉय होगा। तीसरा सिम्टम्स आपको मैं बहुत ही सटीक बताती हूँ, वो है कि आपकी बालों की लेंथ होना। प्रेगनेंसी के दौरान फ्रेंड्स आपने बहुत बारी ये बात नोट की होगी कि आपकी बालों की जो लेंथ है ना, मतलब कि आपके सर के बालों की जो लेंथ है ना, वो बहुत ज़्यादा आपको बढ़ती हुई नज़र आ रही होगी। अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है फ्रेंड्स, तो आपकी बालों की ग्रोथ जो है वो बहुत हैवी हो जाएगी और बाल जो है ना बहुत लंबे और घने और काले आपको दिखाई देंगे। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है फ्रेंड्स, तो कहीं ना कहीं आपको अनुमान लग सकता है कि आपके गर्भ में पलने वाली जो संतान है वो एक बेबी बॉय होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट सिम्टम्स ये होता है कि आपके शरीर पे अनचाहे बालों का उगना, मतलब कि आपके, आपने देखा होगा फ्रेंड्स जब आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है तो आपके जो शरीर पे जो है ना अनचाहे बालों की ग्रोथ आपको ज़्यादा नज़र में आ रही होगी। जैसे कि फ्रेंड्स आपके दोनों चेस्ट के बीच में, मतलब कि जो आपके ब्रेस्ट है उसके बीच में आप देखोगे ना ध्यान से, तो आपको लगेंगे कि छोटे-छोटे बाल ये पहले तो नहीं थे, अभी ये कहाँ से आ गए। आपके हाथ पे, आपके पेट पे भी जो है ना बहुत ही ज़्यादा बाल जो है आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं कि जब गर्भ में लड़का होता है तो लड़कों में आपने अधिकतर देखा होगा कि लड़कियों के अकॉर्डिंग जो है ना वो बाल बहुत ज़्यादा होते हैं। तो वही सिम्टम्स जो है हमारे अंदर जब प्रेगनेंसी में हमने बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तो हमारे शरीर पे भी अनचाहे बाल जो है वो आने लगते हैं। कई बार आपने देखा होगा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं की ना आवाज़ भी प्रेगनेंसी के दौरान चेंज हो जाती है। अगर आपकी प्रेगनेंसी के दौरान आवाज़ जो है वो भारी हो गई है और पहले आवाज़ जो है आपकी भारी नहीं थी और प्रेगनेंसी जब से आपने कंसीव की है उस टाइम से जो है ना आपकी आवाज़ जो है वो भारी हो गई है, तो भी कहा जाता है कि आपकी आने वाली जो संतान है वो एक बेबी बॉय होगा। तो अगर ये सिम्टम्स आपके साथ मैच हो रहे हैं फ्रेंड्स, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा ताकि मैं आपको रिप्लाई देके बता सकूँ कि ये आपको बेबी बॉय के सिम्टम्स हो रहे हैं या फिर बेबी गर्ल के सिम्टम्स हो रहे हैं। वहीं पे फ्रेंड्स हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं कि अगर गर्भवती महिला ज़्यादा चटपटा, तीखा या फिर बहुत ज़्यादा जो है ना खट्टा खा रही होती है तो उनको जो है बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये बात तो नॉर्मली है कि प्रेगनेंसी के दौरान जब हमको क्रेविंग होती है किसी भी चीज़ की खाने की तो या तो हम खट्टा खाते हैं या फिर हम मीठा खाते हैं, तो दो ही चीज़ की हमें क्रेविंग होती है। बट जैसे कि मैंने भी सुना था कि जब प्रेगनेंसी में प्रेगनेंसी में जो महिला होती है प्रेग्नेंट, अगर वो मीठा खाती है तो उनको जो है ना वो लड़की होती है। बट मैं फ्रेंड्स मैं अपनी कंडीशन बताऊँ, मेरी प्रेगनेंसी के दौरान ना मुझे विदाउट प्रेगनेंसी भी जो है ना मीठा खाना पसंद बिल्कुल भी नहीं है। मैं एक रसगुल्ला भी जो है वो नहीं खाती हूँ, मीठा मुझे शुरू से ही बचपन से पसंद नहीं है। बट मेरी प्रेगनेंसी के दौरान एक से लेके पूरे सात महीने तक जो है ना मुझे कभी भी मीठे खाने की क्रेविंग नहीं हुई कि मैं मीठा खाऊं, क्योंकि मुझे पहले से ही मीठा पसंद नहीं है। बट आठवें और नौवें महीने में फ्रेंड्स एकदम से ऐसी क्रेविंग हुई मुझको कि मुझे मीठा खाना है। और मीठे के अंदर फ्रेंड्स मुझे रसगुल्ला जो है ना बहुत मन करता था कि मैं रसगुल्ला खाऊं, और एक मोती चूर के जो लड्डू होते हैं ना वो ऐसा लगता था कि कोई मुझको ला के दे दे और मैं खा लूँ। तो एकदम से जब मेरी क्रेविंग चेंज हुई ना मीठे की तरफ, तो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं कि जो लास्ट महीने में, मतलब कि आठवें नौवें महीने में, लास्ट के महीने में अगर आपको एकदम से आपका मन जो है वो चेंज हो जाता है कि आपको मीठा खाना पसंद आ रहा है, तो कहा जाता है कि आपके गर्भ में आपकी होने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। तो फ्रेंड्स ये लक्षण जो है ना मेरे साथ बहुत ज़्यादा सटीक बैठा है और मेरे बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो मुझे बताते हैं मैसेज करके कि दीदी हमको भी लास्ट महीने में एकदम से क्रेविंग जो है ना मीठे खाने की हो गई थी और मुझे भी जो है बेबी बॉय हुआ है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो आपको देखिए चलने में ना अगर आपका लेफ़्ट वाला पैर जो है वो ज़्यादा आप यूज़ करते हैं चलने में, उठने में, बैठने में, मतलब कि पूरे दिन में अगर आप चलते टाइम अपना लेफ़्ट वाला पैर ज़्यादा यूज़ करते हैं चलने में और मतलब कि पैर को उठाने में, तो फर्स्ट कदम जो होता है ना वो मैं आपको बात कर रही हूँ, अगर आपका लेफ़्ट कदम ही ज़्यादा मतलब कि बाहर को चलता है तो ये भी बहुत ज़्यादा सटीक लक्षण होता है कि आपके गर्भ में पलने वाली जो संतान है वो एक बेबी बॉय होगा। बट ये आपको ना पूरे दिन में ये बात नोटिस करनी होती है कि मेरा जब भी मैं कहीं से बैठ के उठती हूँ या फिर कहीं पर चलती हूँ तो मेरा कौन सा पैर जो है सबसे पहले निकलता है। तो अगर आप इस चीज़ को नोट करेंगे ना फ्रेंड्स, देखिए प्रेगनेंसी के दौरान ना बहुत सारे बहुत सारे लक्षण होते हैं। हमारे हर एक महीने के अलग अलग लक्षण हमारे पास, हमारे अंदर जो है वो हो रहे होते हैं, मगर उनको जानने के लिए ना हमको उनके गहराई तक जाना पड़ता है कि ये लक्षण क्यों हो रहा है। जब आपकी प्रेगनेंसी ख़त्म हो जाएगी ना फ्रेंड्स, तब आप मेरी दोबारा वीडियो देखोगे ना, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि सच में मुझे भी ऐसा होता था और ये बात बिल्कुल सच है। तो फ्रेंड्स, मेरी प्रेगनेंसी के दौरान जो मेरे साथ लक्षण हुए ना, वही लक्षण मैं आपको बताती हूँ ताकि आपको बहुत ही ज़्यादा सटीक संकेत मिल सके कि बेबी बॉय के क्या सिम्टम्स होते हैं। मेरे पास एक मैसेज आया है कि दीदी बेबी गर्ल के सिम्टम्स भी आप जो है वो शेयर करना। तो कल जो है ना, मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जब भी मेरी आएगी तो बेबी गर्ल के आपको सिम्टम्स ज़रूर शेयर करूँगी प्रेगनेंसी में कि बेबी गर्ल के क्या सिम्टम्स होते हैं। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। बाय बाय, टेक केयर, अपनी प्रेगनेंसी का ध्यान रखना। Bye bye.